अगर आप किसी भी competitive exams की तैयारी कर रहे हैं तो counting figure reasoning का concept आपको आना चाहिए जिसमें किसी भी तरह का एक figure दिया जाता है और पूछा जाता है कि इसमें कितने तिर्भूज हैं, कितने आयत हैं या फिर कितने वर्ग हैं तो आज इस वीडियो में हम लोग तिर्भूज के बारे में पढ़ेंगे कि अगर किसी भी तरह का figure दिया हुआ है तो कैसे पता करेंगे कि इसमें कितने तिर्भूज हैं चुकि 1, 2, 3, 4 इस तरह से counting करके आप नहीं बता सकते हैं इसका कुछ basic concept और rule है उसको समझना पढ़ेगा तो आज हम लोग तिर्भूज के बारे में पढ़ेंगे और अगले वीडियो में आयत और वर्ग के बारे में पढ़ेंगे तो तिर्भूज से related जितने भी question बनते हैं या फिर जितने भी figure बनते हैं वो सारा का सारा इन 5 basic pattern पर आधारित होते हैं मतलब अगर आप इन 5 pattern के बारे में समझ गए हैं आपको पता चल जाए कि इस तरह के figure में तिर्भूज की संख्या कैसे निकालेंगे तो किसी भी परकार के figure में आप तिर्भूज की संख्या बता सकते हैं जितने भी figure बनेंगे वो इन ही सभी को मिला करके बनेंगे हो सकता है इन दोनों को मिला करके बना दिया जाए इन दोनों को मिला करके बना दिया जाए तो आपको उसको समझना पड़ेगा और इस basic pattern के आधार पर उसमें तिर्भूज की गन्ना करना पड़ेगा तो सबसे पह है इस तरह के figure में इस तरह से करेंगे 1, 2, 3, 4 इस तरह से counting link करके सभी को जोड़ देंगे तो देखें 4, 3, 7, 2, 9 और 10 इसका मतलब इस figure में total 10 तिर्भुज हैं तो अगर इस तरह का pattern है तो इसमें तिर्भुज की संख्यां इस तरह से निकालते हैं अब बात करते हैं दूसरे pattern का अगर इस तरह का pattern है या इस तरह का figure है तो इसमें तिर्भुज की संख्यां कैसे निकालेंगे इसके लिए देखेंगे कि इसमें horizontal line कितना है horizontal line का मतलब later हुआ line तो इसमें देखें तो 1, 2, 3, 4 और 5 तो इसमें 5 horizontal line है तो इसमें 5 तिर्भुज हो जाएगा क्योंकि देखें अगर यहां पर counting करें देखें यह एक तिर्भुज हुआ फिर दूसरा यह तिर्भुज हुआ फिर तिसरा यह हुआ उसी परकार से यह एक होगा करेंगे अगर यहां पर आप counting करें तो देखेंगे 1, 2, 3, 4 चार तिर्भुज अंदर में है और एक बड़ा है 5 मतलब कभी ऐसा pattern आपको दिख जाए तो आपको पता होना चाहिए कि इसमें 5 तिर्भुज बनता है और देखें इसका concept क्या है अंदर में जितना तिर्भुज अंदर जितने भी तिर्भुज रहेंगे उन सभी के लिए चार-चार तिर्भुज बनेंगे और एक बाहर बला हो जाएगा अलग से है ना एक example अगर और यहां पर लें मान ले जाए अगर इस तरह से रहे यहां पर देखें यह हुआ और एक और तिर्भुज इसके अंदर हम बना देते हैं अब इसमें अगर पूछा जाए कि कितना तिर्भुज है तो देखें बाहर बला छोड़ करके अंदर में कितना तिर्भुज है तो अंदर में दो तिर्भुज है एक और दो तो इन दोनों के लिए 4-4 बनेगा है ना और एक बड़ा बला हो जाएगा तो इक इतना हो जाएगा नो हो जाएगा तो कभी भी इस तरह का पेटर्न आएगा तो देखना है कि बाहर बला छोड़ करके अंदर में कितना तिरभुजे तो अंदर में जितना भी रहेगा सभी के लिए 4-4 और ए इस तरह से करने के बाद जितना maximum number होगा उसका double कर देंगे यहां पर देखिए 8 तक गया और 8 का double कितना होता है 16 इसका मतलब इस figure में total 16 30 हुज है ठीक है तो अगर कभी इस तरह का pattern आ जाए तो इस तरह से करना है और अगर इसका एक example लें जैसे मान लिया जाए यहां पर इसमे अगर पूछा जाए कि इसमें कितना तिर्भूज है तो फिर क्या करेंगे 1,2,3,4 अब 4 का double कर देंगे तो इसमें 8 तिर्भूज है आप चाहें तिसमें 8 तिर्भूज गिंती भी कर सकते हैं चुकि यह असान pattern है एक, दो, तीन, चार तो दिख रहा है अब देखिए यहां पर एक इसको देखिए यह 5 फिर उसी तरह से इधर 6 फिर इधर 7 और इधर 8 हो जाएगा तो इसमें 8 तिर्भूज है जिसका आपको counting नहीं करना है आपको concept ध्यान रखना है कि इस तरह का pattern रहेगा तो counting करेंगे और जहां तक counting जाएगा उसका double कर देंगे तो उतना ही pattern का अगर इस तरह का pattern है तब तिर्भूज की संख्याक कैसे निकालेंगे और यह सबसे tough pattern माना जाता है लेकिन हम जो technique बताने जा रहे हैं आपको सबसे आसान यही pattern लगेगा है ना तो देखिए इसमें कैसे निकालेंगे सबसे पहले छोटे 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 तिर्भूज को count क जाएगा 13 इसका मतलब इसमें total 13 तिर्भूज है तो कभी भी इस तरह का pattern आएगा तो आपको यही concept ध्यान रखना है छोटे तिर्भूज को count करेंगे उसका double करके 5 minus कर देंगे अगर आप चाहें इसको formula के रूप में भी बना सकते हैं यह हो जाएगा 2n-5 जहाँ n क्या हो ज basic pattern को जो बहुत ही आसान है आप समझ पायोंगे और तिर्भूज counting करने के लिए जितने भी question या figure बन सकते हैं वो इन्ही 5 basic pattern के आधार पर बनेंगे तो आप हम लोग 1-1 करके question को देखते हैं कि तिर्भूज counting करने के लिए कितने परकार का question या कितने परकार का figure बन सकता है ए एक भी type को नहीं छोड़ेंगे और आज के बाद कभी भी आपका triangle counting करने वाला question नहीं छूटेगा तो वीडियो काफी important होने वाला इसलिए अभी से इसको like कर दिजे और जो लोग channel पर ने हैं वो subscribe करके notification bell को on कर लेंगे ऐसे ही और वीडियो के लिए तो आये शुरू करते है तो यहां पर हम एक साथ में 6 figure या 6 question को लिए हैं और सबसे पहले देखेंगे कि इसमें कितना तिर्भू जाए तो इसके लिए देखें क्या करेंगे 1,2,3,4 आप सभी को जोड़ देंगे तो 4,3,7,2,0 और 10,10 को यहां पर लिखें अब इसमें गुना कर देंगे जितना इस तो इस तरह से बताया थे 1st pattern ऐसा हाना तो इसमें क्या करते थे 1,2,3 और सभी को जोड़ देते हैं 3,2,5 और 1,6 तर्भू जिसमें है तो अब यहां पर आप समझ ये अगर आप उपर वाले इतना पाट को देखिए केवल उपर तो आप देखिए यही pattern है कि नहीं तो यहां पर करेंगे तो 1,2,3,4 और सभी को जोड़ेंगे तो 10 आजाएगा उसी परकार से अगर आप यहां तक देखें तो यहां तक भी बापस वही pattern है अगर यह ला लाइन नहीं रहता तो बापस यही फिगर यहां पर है तो यहां भी 10 बनेगा फिर अगर यहां तक देखेंगे अगर यह दोनो लाइन नहीं रहेगा तो बापस यह वही फिगर बनेगा और यहां तक भी वही फिगर है तो कहने का मतलब हुआ कि इसमें यही फिगर जितना होरी जेंटल लाइन रहता है उतना बर बन जाता है इस बेस पर भी बना इस बेस पर भी बना और इस बेस पर भी थे तो यहां पर क्या करेंगे 1 2 3 4 सभी को जोड़ देंगे 4 3 7 2 9 और एक 10 ठीक है 10 हो गया प्लस यहां पर देखे 1 2 3 तो यहां से 3 2 5 और एक 6 प्लस यहां पर गोई करेंगे 1 2 3 तो यहां से करेंगे यहां पर देखिए यह सारा जो लाइन था यह पूरा तिर्भूज में गया था लेकिन यहां पर पूरा में नहीं गया है तो जहां तक गया है वही तक number करके counting करेंगे ठीक है अब आगे उसको देखते हैं यहां पर देखिए यहां देखिए इस pattern पराधारित है हमें concept आपको बताये थे कि अगर कोई तिर्भूज के अंदर में अगर तिर्भूज है तो अंदर वाले तिर्भूज के लिए चार बनता है चार तिर्भूज और एक बाहर बला हो जाता है 5 तो यहां पर देखिए रखां और छोड़ कर ननतर दो आईसे भी देख सकते थे कि देखिए ये वाला जो पाठ है ये ये फिर यहां पर ये और ये ये देखिए ये पहला पैटर्न के जैसा है अगर आप इसमें अलग से देखें कितना तिरभूज है तो ऐसा कर सकते हैं दोनों को जोड़ेंगे तो तीन यहां से त्न यहां से तो 9 हो गया औरップ अफिसको ऐसे भी देख सकते ये तो सबसे आसान तरीका यह है अंदर दो तिर्वूज़ है तो दो बार चार-चर बनेगा और एक बाहर हो जाएगा और छे कहाँ से आएगा चुकि यहाँ पर देखिया लाइन खिच दिया गया अगर यह लाइन नहीं रहता तिनो तब इसका आंसर इतना ही हो जाता है ना यह जो line खीच दिया इसलिए 6 बढ़ गया है तो इसको आप समझ पाएं आप यहाँ पर देखते हैं इसमें number of triangle कितना है तो यहाँ पर भी अगर आप देखें तो यह pattern को अगर आप गौर से देखिए यह तो यही pattern है यह वाला उसी परकार से यहाँ पर 4 सभी को जोड़ेंगे 4,3,7,2,9,10 तो इन तीनों में हो गया अब इसके अलावाद 2 तिर्भूज और है कौन एक यह बड़ा बला और यह अंदर छोटा बला तो इसमें plus 2 और हो जाएगा तो कितना हो जाएगा 3 और 6,9,9 और 10,19,19 और 2,31 है इस figure में total 31 तिर्भूज है ठी यह जो है यह दो basic pattern को मिला करके बनाया गया है एक तो हम आपको यह बताया थे यह pattern की इस तरह से एक हो सकता है और यह आपका है यह है इसी में इस तरह से देखें जोड़ दिया गया इसको जोड़ दिया गया इसको जोड़ दिया गया और इसको जोड़ दिया गया तो इन चारों में अलग लग देख लेंगे और इसमें अलग से देख लेंगे, तो आप देख सकते हैं यहाँ पर अगर इसमें देखें कि कितना तिरभूज है, तो 1, 2, 2 और 1, 3, मतलब इस फिगर में 3 तिरभूज है, तो 3, 3, 3, और 3, 4, चारों में 3, 3 हो जागा, 12 और प्लस, अब बचा क्या, अब ये बीच वला बचा, तो बीच में कैसे देखते हैं, बीच के लिए आपको बताया थे, इस पर टर्न में, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, और आठ, आठ का डबल कर देते हैं, तो सोला हो जाता है, ठीक है, तो बारा और सोला हो गया लेकिन, जहां-जहां जॉइंट हुआ है, वहां पर दो-दो तिर्भूज और बनेगा, देखिए, एक जॉइंट ये है, एक ये है, एक ये है, और एक ये है, चार जॉइंट है, तो चारो जगा दो-दो तिर्भूज बनेगा, कैसे, आजे देखते हैं, ये देखिए, अग कितना तिर्भुज है तो इसमें देखें क्या बताया थे कि छोटे तिर्भुज को counting करना है कितना है तो एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस जारा बारा तेरा 14 15 16 17 18 19 20 22 22 24 25 26 27 28 29 31 32 32 33 35 36 तो हम आपको बोले थे कि इस से counting करना है और जो आएगा उसमें double करके 5 माइनस कर देना है तेहां पर देखें 36 हुआ तो 36 का double करेंगे 72 हो जाएगा और 72 में 5 कम कर देंगे तो answer आजागा 67 मतलब इस figure में total 67 तिर्फुज बनेंगे अब कुछ और question को लेते हैं तो इसके बाद हम एक साथ में कई सारे question को ले लिए हैं और सबसे पहले देखते हैं कि इसमें number of triangle कितना है तो देखें यह जो figure है वो इस basic pattern पर बना हुआ है यह वाला जो बताये थे तो इसमें क्या बोले थे 1 2 3 4 और 4 का double कर देगे मतलब इस pattern में total 8 तिर्भूज बनते हैं तो देखें यही pattern यहाँ पर दौ बार है तो 8 यहाँ पर बनेगा और 8 यहाँ पर बनेगा 16 लेकिन जहां पर joint हुआ है यहाँ पर दो तिर्भूज और बन जाएगा कैसे यहां पर देखें एक देखें यह तरह से एक यह ऊपर से गर यहां जोटा है तो और यहां जोटा है तो यहां दो बस्ट तो कितना आठ चोबिस और चार अटाइस तो इस फिगरमें टोटल अठाट ऒज तो इस त्रहा का प्रटर्न अगर रहेGए अब को यहीं ध्यान रखना Yt ठीक है अब यहां पर देखे इसमें तो यहां पर भी देखे एई ही पैटर है तो आठ एठ आठ और आठ तो कितना हो जाएगा 32 पलस आप देखे जॉइंट कहां कहां पर है एक दो और तीन जॉइंट है तो दो करके तीन जगा हो जागा लिग cent यहाँपर एक तिर्भूज और बन जाएगा, यहाँ पर देखिए यह, यह अगर आपका और करें, तो यह एक तिर्भूज और बन रहा है, यहाँ पर देखिए, तो यह कितना आ जाएगा, 32, 32, 32, 35, और प्लस एक कितना वाज़ागा, 49, आप यहां पर देखिए तीन और तिर्भूज बनेगा कहां से देखिए एक तो सबसे बड़ा तिर्भूज यह बनेगा ये आप यहां पर अगर गौर करें ये आप देखिए ये ये एक तिर्भूज बन गया एक और दो और तिर्भूज बनेगा दो तिर्भूज कहां से बने यह है ना और फिर यहां से एक यह हुआ तो तीन इसमें और जुट जाएगा तो इसमें टोटल 41 तिर्फुज बनेंगे इस figure में अब बात करते हैं इस figure का कि इसमें number of triangle कितना है तो इसके लिए इस figure को अगर इस line से आप अलग करके देखें ध्यान से अगर आप देखें तो आ number of triangle 3 होगा है ना एक दो दोनों को जोड़ेंगे 3 हो जागा तो 3 यहां से और 3 यहां से लेकिन जैसे ही दोनों जुटेगा तो एक और तिर्फुज बन जाएगा कहां से यह देखिए यह एक बड़ा बला तिर्फुज बन जाएगा तो कितना हो जागा इसमें total 7 है यहां तक देखिए अगर यह था फिर उसी तरह से इधर भी वही फिगर है इस तरह से देखिए यह वला और फिर इधर से भी वही फिगर है यह वला देखिए अगर आप इन तीनों को मिलाएंगे तो यह फिगर बन जाएगा तो इसमें number of triangle कितना आजागा तीन तीन और नौ तो हो गया और प्लस जैसे यह तिनों ज्वाइंट होगा तो दो त्रिभूज और बन जागा कहां से यह देखिए एक देखिए तिरभूज यह बन रहा है जुटने से यह गौर कर यह यह और उसी परकार इधर से यह तो कितना हो जागा 9 और प्लस 2 11 तो इस तरह के फि है और इस फिगर को इधर से जोड़ दिया गया यहां यहां पर तो आप देखिए इसमें क्या करेंगे इसमें तो अभी पता चल गया ताकि number of triangle यह गया रहा होगा और इसमें भी पता चल गया कि number of triangle 7 होगा तो इतना तो होगा ही साथ के साथ जैसे ही दोनों joint हुआ तो दो और बन रहा है देखिए यहां पर joint हुआ जो extra triangle बनेगा वो जहां joint होगा वही पर बनेगा तो यहां पर देखिए joint हुआ तो इन दोनों को मिला करके तिर्भूज बनेगा वही extra होगा देखिए यह जो तिर्भूज है इन दोनों figure को मिला करके बन रहा है joint होने से जो extra figure बने तो इसमें total 20-30 हो जाए, अब बात करते हैं इस figure का, तो यहाँ पर भी देखिए, वही तीनों pattern है, यहाँ पर एक pattern है, यह वला, और यह दोनों साइड में यह वला pattern है, तो यहाँ पर देखें कितना हो जागा, इसके लिए हो जागा 11, पलस इसके लिए हो जागा 7, और इसके हो जाएगा एक 11 और साथ साथ 14 14 और एक 11 हो जागा 25 25 और 29 इसका मतलब इस फिगर में टोटल 29 तिर्भूज बनेंगे अब जो बाकी रह गया है और एक ये रहा और एक ये रहा तो देखे अगर इस तरह का फिगर है तो इसमें क्या करेंगे 123456 छे हुआ इसके लावा दो तिर्भूज और है बढ़ा एक ये बढ़ा ब़ा और एक ये बढ़ा बड़ा बस इसके लावा इसमें कोई भी तिर्भूज नहीं है तो 6 और प्लस 2, 8 हो जागा, total इसमें 8 तिर्भूज है, और अगर इस तरह का star बना हो और इसमें पुछा जाए कि number of triangle कितना होगा, तो इसमें देखिया क्या करेंगे, 1, 2, 3, 4, 5, 5 हो गया, इसके अलाबा इसमें जितना सीधा line है ना, उतना तिर्भूज और बनेगा, हर line तिर्भूज बनाएगा, अगर आप यहाँ पर गौर से देखें, तो देखें, यह बला line जो है, यह तिर्भूज बना रहा है, यह उसी परकर से यह बला line, यह तिर्भूज बना रहा है, यह बला line, यह तिर्भूज बना रहा है, तो जितना इसमें line है, उतना होना चाहिए तो हम उम्मीद करते हैं कि तिर्भूच के जो पांच basic pattern है उसको आप समझ पाया होंगे और उसको भी हाय पर जितने भी प्रकार के question हम बता हैं उसको भी आप समझ पाया होंगे और आगले वीडियो में हम number of square और number of rectangle के बारे में बात करेंगे